जहाँ तक बसंतकालीन गन्ने की बात है, ये हमें फरवरी और मार्च में लगाना चाहिए। और मार्च में इसलिए नहीं कहूँगा क्योंकि यहाँ का तापक्रम फरवरी के बाद बढ़ना शुरू होता है और ये तापक्रम जो सही तापक्रम चाहिए होता है 24 से 28 डिग्री सेंटीग्रेड चाहिए होता है। तो अगर आप मार्च में जाएँगे तो फिर अंकुरण की समस्या शायद हो सकती है। तो पूरा फरवरी महीना बसंतकालीन गन्ना लगाने के लिए बड़ा ही उपयुक्त होता है। खेत में ये ध्यान देना है कि गहरी जुताई करनी है, चूँकि ये फसल पूरे बारह महीने तक खेत में रहती है और इसकी जड़ें भी अंदर जाती हैं। तो सबसे पहले तो एक बारी गहरी जुताई कर दें, उसके बाद दो तीन बारी हल्की जुताई ट्रैक्टर से या हल से करें ताकि वो मिट्टी एकदम से भुरभुरी हो जाए और फिर उसमें पाटा लगा करके फिर आप समतल कर लें खेत को और उसके बाद नाली निकालें। और कोशिश करें कि अगर सिर्फ अकेला गन्ना लगा रहे हैं आप तो एक कतार से दूसरे कतार की दूरी 90 सेंटीमीटर रखें और अगर साथ में दूसरी कोई फसल लगा रहे हैं तो उसकी दूरी आप अपने हिसाब से बढ़ा घटा सकते हैं। तो 90 से 120 सेंटीमीटर की दूरी हमारे किसान भाई रखते हैं। अगर वो अकेले गन्ना लगाते हैं तो 90 सेंटीमीटर कतार से कतार की दूरी, और अगर बीच में दूसरी कोई अन्य फसल लगाते हैं तो वो बढ़ा सकते हैं। कि अंकुरण की समस्या बहुत ज़्यादा है, उसकी वजह दीमक भी है। जो खेत में दीमक है वो जो आप जब लगाते हैं तो उसकी गेड़ी में वो छेद करके घुस जाता है और फिर उसके अंकुरण में बाधा पहुंचाता है। और गन्ने में सिर्फ 60 प्रतिशत तक अंकुरण होता है, जिसको हम लोग अच्छा कहते हैं। इसका मतलब है कि समस्या बहुत ज़्यादा अंकुरण की है। जब भी आप खेत में लगाएं बीजोपचार ज़रूर करें। और जो दीमक की समस्या है इसको लेकर के आप खेत तैयारी करते समय गोबर की खाद वगैरह तो सब आप डालें ही, साथ ही साथ आप लिंडेन धूल, लिंडेन डस्ट 25 किलो प्रति हेक्टेयर या फिर 10 किलो प्रति एक एकड़ लिंडेन दवा का इस्तेमाल ज़रूर करें खेत में। ये दीमक से होने वाली समस्या आपकी फिर कम हो जाएगी, अंकुरण फिर ठीक ठाक होगा। बीज ऐसे खेत से लें जहाँ कोई बीमारी नहीं हो, वो पहली फसल हो, यानी इसमें गन्ने में दूसरी तीसरी फसल भी लेते हैं, जिसको खूंटी फसल या रैटून फसल बोलते हैं। तो जब भी बीज का चुनाव करें तो स्वस्थ बीज हो, आंखें उसकी अच्छी हो, तुरंत काटने के तुरंत बाद गन्ने को लगाएं। कहते हैं कि 24 से 48 घंटे के अंदर अगर गन्ना लगता है तो उसमें अंकुरण की समस्या नहीं होती है। अगर आप उस बीज को देर तक रखेंगे तब शायद समस्या हो सकती है। तो इन सारी बातों का ध्यान रखें। 12 महीने की फसल नहीं लें, लगाने के लिए 10 महीने की फसल लें। और ऊपर का जो हिस्सा होता है जो पतला होता है, जिसके गांठ नज़दीक होते हैं, उसको आप बीज के लिए इस्तेमाल करें, उसमें अंकुरण अच्छा होता है।
उसमें ग्लूकोज और फ्रक्टोज होता है, सुक्रोज अभी नहीं बना होता है, इसलिए मिठास कम होती है और वो बीज के लिए सबसे उपयुक्त माना जाता है। जैसे जैसे आप नीचे जाएँगे मिठास ज़्यादा होगी और वो फिर अंकुरन में समस्या पैदा करेगा। तो जो हम नहीं खाना चाहते हैं, नहीं चूसना चाहते हैं, उसको फेंकते हैं, वो बीज के लिए आप इस्तेमाल करें, वो बहुत बढ़िया होता है। अगर कम समय की फसल है, 10 महीने 12 महीने की फसल है, तो पूरा हिस्सा आप इस्तेमाल करें, अन्यथा ऊपर का दो तिहाई हिस्सा इस्तेमाल करें। कि जहां अंकुरन की समस्या है वहां पे तीन आँख के बदले दो आँख का टुकड़ा इस्तेमाल करिए, क्योंकि वो दो आँख का टुकड़ा हमेशा जोड़े में गिरेगा, दोनों आँख जोड़े में जाएगा नाली में, और अगर एक आँख फेल भी करता है तो दूसरे आँख से अंकुरन हो जाएगा और जो पौधे की समस्या जो है, कम होने की समस्या जो होती है खेत में, वो समस्या नहीं होगी। रासायनिक खाद प्रयोग करने से पहले मैं किसान भाई को एक और चीज़ बताना चाहता हूँ कि कीड़ों कीड़े मकोड़े से बचने के लिए आप खेत में जो बीज है उसको गिराने के बाद आप फोरेट टेंजी फोरेट टेंजी आप 10 किलो प्रति हेक्टेयर या फिर 4 किलो प्रति एकड़ फोरेट टेंजी दवा, वो यूरिया की तरह होता है, रवा होता है, वो खेत में नाली में डाल दें। और उसके बाद आपको रासायनिक खाद भी मिट्टी ढकने से पहले, खेत में नाली में बीज गिराने से पहले रासायनिक खाद का भी आपको इस्तेमाल करना चाहिए। अब रही बात कि कितनी मात्रा और कब कब, तो हम गन्ने में 170 किलो नाइट्रोजन डालते हैं, करीब 80 किलो के आसपास में फास्फोरस डालते हैं और 60 किलो के आसपास में पोटास डालते हैं। मेरा ये कहना है कि फास्फोरस और पोटास ये दोनों हम जब हम नाली बनाते हैं, बीज डालने से ठीक पहले हमको पूरी मात्रा उसमें डाल देनी चाहिए, लेकिन नाइट्रोजन की एक चौथाई मात्रा आप बुआई के समय नाली में डालें और जो तीन चौथाई बचाते हैं वो पहली सिंचाई के बाद जब आप निकाई गुड़ाई करें तब, और फिर बाद में जब बरसात आता है तब मिट्टी चढ़ाएं और बाद में आपको इस्तेमाल करना है। इस तरह से आप अगर कार्यक्रम करते हैं तो आपको गन्ने की बहुत अच्छी उपज मिलेगी और किसान भाई आप लाभान्वित होंगे।